Hello friends, welcome back to my channel Busy Brush. मैं हूं संगीता अवस्थी। फ्रेंड्स, लास्ट वीक मेरा कोई वीडियो नहीं आ पाया बिकॉज ऑफ सम रीज़न, तो उसके लिए सॉरी। बट आज हम बनाने जा रहे हैं एक ब्यूटीफुल सी ट्रे जो कि बनी है एक यूजलेस स्ट्रेनर से। इस तरह की ट्रे का यूज़ हम अपने किचन में कटलरी रखने के लिए या फिर कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स रखने के लिए या फिर स्टेशनरी रखने के लिए कर सकते हैं। बट मैंने इसका यूज़ एक कॉर्नर को डेकोरेट करने के लिए किया है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, इस तरह की ट्रेज़ को मल्टीपल तरीके से यूज़ किया जा सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए मैंने इसे कैसे बनाया है। फ्रेंड्स, जिस तरह का मैंने ये स्ट्रेनर यूज़ किया है, इसका यूज़ ज़्यादातर गेहूं को साफ़ करने, धुलने के लिए किया जाता है। आप लोगों में से जिनके घर में होगा वो जानते होंगे। तो काफ़ी समय से यूज़ होने के कारण इसकी जाली थोड़ी ख़राब हो गई थी, तो मैंने इसको ट्रे के फॉर्म में यूज़ किया है। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसे पेंट करेंगे। पेंट करने के लिए मैंने वाइट में थोड़ा सा रेड मिक्स कर लिया है ताकि बेबी पिंक कलर बन जाए। तो मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि इसमें बेबी पिंक कलर का शेड आने लगा है। तो इस शेड को हमें स्ट्रेनर के ऊपर अप्लाई करना है। अच्छे से अप्लाई करने के बाद जब ड्राई हो जाए तो दूसरा कोट भी इस पर लगाना है ताकि अच्छे से उसका कलर निकल के आए। फ्रेंड्स, जितना भी कलर हमें लगता है कि स्ट्रेनर पर लग जाएगा उतना कलर हमें एक साथ ही बना लेना है, बार बार शेड को क्रिएट नहीं करना है। तो इस तरह से हम अच्छे से स्ट्रेनर पे कलर को अप्लाई कर लेंगे। आप देख सकते हैं। पेंट को हमें चारों तरफ लगा देना है, नीचे की तरफ भी लगाना है और ऊपर की तरफ भी लगाना है। फ्रेंड्स, पेंट लगाने के बाद हमें इसे 24 आवर्स के लिए छोड़ देना है अच्छे से ड्राई होने के लिए। उसके बाद मैंने फेविक्रिल की मोल्डेड क्ले ली है और इस इसमें दो एलिमेंट होते हैं, दोनों को मिक्स करके हम एक डो बना लेंगे और उस डो में अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग कुछ कलर भी मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इसमें ऑरेंज कलर को मिक्स किया है, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, और इसे अच्छी तरह से मिक्स करने के लिए काफ़ी देर तक हमें मिक्स करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स, हमें ट्रे पे कुछ डिटेलिंग करनी है, जिसके लिए मैंने कुछ क्ले कटर्स का यूज़ किया है। आप चाहें तो क्ले कटर अगर आपके पास नहीं है तो हाथ से भी फ्लावर्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो मैंने फ्लावर्स को कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। इस तरह से हम कट करके फ्लावर्स को बनाएंगे। तो इस तरह के फ्लावर्स हमें ट्रे के चारों तरफ लगाने हैं। तो मैंने एट फ्लावर्स को बनाया है और अब हम ट्रे के चारों कॉर्नर्स पे उसको स्टिक कर देंगे। तो स्टिक करने के लिए मैंने फेविकोल का यूज़ इसलिए किया है कि फ्लावर्स बनाते वक्त मेरी क्ले कुछ ज़्यादा ड्राई हो गई थी और अगर क्ले अच्छे से ड्राई नहीं हुई है, क्ले थोड़ी गीली रहनी चाहिए जब आप उसको स्टिक कर रहे हो, तो तब हमें एडहेसिव यानी ग्लू की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो देखिए इस तरह से फ्लावर्स को हमें चारों कोनों पर लगा लेना है। तो हर कोने पे दो दो फ्लावर्स लगाए हैं मैंने। इसके बाद हम लगाएंगे इसमें कुछ क्रीपर जैसा शेप।
जो कि मैं कुछ स्पाइरल वे में बनाऊँगी तो उसके लिए हमें पतली पतली स्ट्रिप बना लेनी है इस तरह से। और इसमें भी मैंने कलर मिक्स किया है येलो। तो येलो कलर को मिक्स करके इस क्ले से हम आगे की स्पाइरल टाइप की क्रीपर बनाएँगे। तो हमें जिस टाइप में डिज़ाइन चाहिए हम उसी शेप में पहले फेविकोल को लगा लेंगे। तो मैंने इस स्पाइरल शेप में इसको लगा लिया है, आप देख सकते हैं, और उसी के ऊपर स्ट्रिप को स्टिक कर देंगे। फ्रेंड्स, आउटसाइड नॉइज़ेस को प्लीज़ अवॉइड करिएगा। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमें स्पाइरल वे में चारों तरफ डिज़ाइन को बना लेना है। इसके लिए आप क्ले मॉडलिंग टूल की भी हेल्प ले सकते हैं, या आपके पास घर पे इसी तरह के कुछ और भी एलिमेंट जैसे पेन वगैरह हो तो उनका भी यूज़ करके आप अपने शेप को परफेक्ट बना सकते हैं। तो इस तरह से मैंने चारों तरफ आप देख सकते हैं कि क्रीपर्स को क्रिएट किया है, डिटेलिंग करी है। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा सा पेशेंस के साथ आपको ये काम करना पड़ेगा और जितना पेशेंस आप रखेंगे उतनी ही डिज़ाइन आपकी परफेक्ट निकल कर आएगी। ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल भी आपको जल्दबाजी नहीं करनी है, आराम से काम करना है। फ्रेंड्स, एक बात और, आपको सारी क्ले को एक साथ ही मिक्स नहीं करना है, यानी दोनों एलिमेंट्स को एक साथ मिक्स नहीं करना है, आ, क्योंकि क्ले मिक्स होते ही ड्राई होने का प्रोसेस उसमें स्टार्ट हो जाता है। तो थोड़ी-थोड़ी क्ले आप लेते रहिए और उसको मिक्स करके आगे का प्रोसेस कंटिन्यू करते रहिए। अगर आप एक साथ क्ले को मिक्स कर लेंगे तो आपकी सारी क्ले ड्राई हो जाएगी। तो देखिए इस तरह से डिटेलिंग आपको करनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, और अभी ये पूरा नहीं बना है लेकिन अभी से काफ़ी ब्यूटीफुल लगने लगा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, तो फेविकोल लगाने के बाद उसके ऊपर स्ट्रिप को रखने के बाद आपको हल्के हाथों से उसको प्रेस भी करते जाना है ताकि आ, वो अच्छे से स्टिक हो जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, इस तरह की स्पाइरल डिज़ाइनिंग आपको क्रिएट करनी है। काफ़ी ब्यूटीफुल लग रही है ये। ये देखिए फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, जो भी हम स्पाइरल डिज़ाइन बना रहे हैं उसमें जो बड़े शेप हैं उनको पहले बना लेंगे और जो छोटे-छोटे शेप स्पाइरल वाले होंगे उनको बाद में हम क्रिएट करेंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। ये देखिए फ्रेंड्स, और उसके बाद हमें ये देखना है कि हमने चारों तरफ इसको लगा लिया है। तो चारों तरफ मैंने ये देखिए कंप्लीट कर लिया है इसको। और इसको कंप्लीट करने के बाद अच्छे से ड्राई होने के लिए आप छोड़ दें।
जब ये ड्राई हो जाए उसके बाद जहाँ पे ज्वाइंट दिख रहा है आपको शो हो रहा होगा वीडियो में, तो वहाँ पे हमें फेविकोल लगाना है और डार्क येलो कलर को क्ले में मिक्स करके और उसकी स्ट्रिप हमें बना लेनी है। ज्वाइंट के ऊपर इस स्ट्रिप को रख के फिंगर की हेल्प से हमें अच्छे से इसको प्रेस करना है। तो फ्रेंड्स, क्ले की इस स्ट्रिप को हमें इस तरह से प्रेस करना है कि नीचे वाला यानी लोअर पार्ट बिल्कुल भी ना दिखे। और उसके बाद क्ले मॉडलिंग टूल की हेल्प से हमें इसमें कट लगाने हैं। तो फ्रेंड्स, पहले आपको फिंगर की हेल्प से अच्छे से इसको प्रेस कर लेना है, उसके बाद ही कट लगाना है। और ये पूरा काम आपको चारों तरफ स्ट्रेनर के करना है ताकि ये कम्प्लीटली जो इसकी ड्रॉबैक्स हैं, जो इसकी जॉइंट हैं और जो इसका अनइवननेस है इसकी, वो हाइड हो जाए। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने इसको स्टिक कर दिया है। ये देखिए काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। फ्रेंड्स, एक बात और, जो हमने स्पाइरल डिज़ाइन ऊपर बनाई थी क्रीपर के शेप में, उसमें भी हमें कट मार्क्स लगा लेने हैं क्ले मॉडलिंग टूल की हेल्प से। आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, एक बात और, जो हमने फ्लावर्स बनाए थे उस पर हमें राउंड शेप में छोटे-छोटे बॉल्स बनाकर और फ्लावर के ऊपर प्रेस कर देना है और स्टिक कर देना है। तो इसकी कलर चॉइस आप खुद अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद हमें ब्लू पर्ल शेड लेना है, ब्लू कलर का, और उससे हमें एजेस को पेंट कर देना है। आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ट्रे के चारों तरफ एजेस को ब्लू पर्ल पेंट से मैंने पेंट कर दिया है। ये काफ़ी ब्यूटीफुल लग। इसके बाद हम इस ग्रीन, रेड और ये गोल्डन शेड अक्रेलिक कलर में लेंगे और इससे हम कुछ डिटेलिंग करेंगे डिज़ाइन के ऊपर। तो ऑरेंज कलर के जो हमारे फ्लावर्स थे उसके ऊपर हम कुछ शेड करेंगे थोड़ा डार्क कलर से। तो रेड कलर मैंने लिया है शेडिंग के लिए। तो इस तरह से हमें फ्लावर्स के ऊपर कुछ शेडिंग कर देनी है। तो फ्रेंड्स, शायद ये वीडियो में क्लियर नहीं दिख रहा है, but it is looking very nice. तो आप देख सकते हैं इस तरह के फ्लावर्स हमें सारे शेड कर लेने हैं। उसके बाद जो स्पाइरल डिज़ाइन हमने बनाई हुई है उस पर डार्क ग्रीन कलर से मैंने कुछ शेड इस तरह से दिया है, आप देख सकते हैं इसको। और शेडिंग के बाद ये काफ़ी ब्यूटीफुल लगने लगी है डिज़ाइन, आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, यहाँ पे आ, मैंने डिज़ाइनिंग के लिए orange, green, yellow, dark yellow इस तरह के शेड्स यूज़ किए हैं। आप कलर चॉइस को अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। उसके बाद मैंने पेंट से ही कुछ स्पाइरल डिज़ाइनिंग में डिटेलिंग करने के लिए और स्पाइरल्स छोटे-छोटे से बना दिए हैं, कुछ बर्ड्स बना दिए हैं। तो इस तरह से हमारा पूरा ट्रे बनकर रेडी हो गया। फ्रेंड्स, येलो स्ट्रिप को हमें गोल्डन पेंट से पेंट कर देना है।
उसके बाद ट्रे के अंदर बेस में हमें पॉलीथीन की एक लेयर स्प्रेड आउट कर देनी है और उसके ऊपर हमें ये इस तरह की ग्रीन ग्रास मैट जो कि मैंने सेवेंटी फाइव रुपीज़ की टू ली थी उनमें से एक को मैंने इसमें सेट कर दिया है। लेकिन सेट करने पे मैंने देखा कि ये कुछ बड़ी थी तो मैंने इसको बाद में सीजर्स की हेल्प से कट कर दिया।
तो friends at last this is the final look. Tray में मैंने एक फ्लावर पॉट और गौतम बुद्ध आइडोल और दो टी लाइट होल्डर्स को रखा।
फ्रेंड्स, इस तरह की ट्रेज़ को हम मल्टीपल पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हैं।
और इन ट्रेज़ की हेल्प से हम अपने घर को अच्छे से डेकोरेट और ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो हिट द लाइक बटन और इसको अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल पर नए हों तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल बटन को प्रेस करते हुए ऑल पर क्लिक कर लें ताकि आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिलती रहे। Thanks for watching friends, bye, take care.